गुद मॉर्णिंग आपीवन आज हम एक्सरसाइज 3 करेंगे एक्सरसाइज 3 में हमारा क्या है compare the following pairs of following pairs of number and put greater than, less than and in the blanks तो यहाँ पर जो हमारा blanks है इसमें हमें यह sign लगाना है class 1 से हम पढ़ते आ रहे हैं कि किस तरफ यह sign लगता है कैसे लगता है जो हमारा बड़ा number है जिदर बड़ा होगा उधर यह हमारा दो line वाला लगेगा और जिदर छोटा होगा उधर यह single वाला लगेगा तो आपको यहाँ पर यह number देखकर decide करना है कि कौन सा आपका बड़ा है और कौन सा छोटा है ठीक है पहला number आपको मैं बता देती हूँ 24305685 बिना count किये आप नहीं लगाएंगे 6,7,8,9,5,4,3 count क्या करना है once, tens, hundred, thousand, ten thousand, लाग, ten लाग, करोर इदर क्या है once, tens, hundred, thousand, ten thousand, लाग, ten लाग तो अब यह से यह बहला number बड़ा है अब इस तरह से लगा देंगे ऐसे ही आपको यह सारे number में लगाने है ठीक है question number two question number two में क्या करना है find the smallest and greatest number form the following इसमें आपको greatest और smallest number बताना है तो इसमें भी हम सारे numbers को count करेंगे पहले once, tens, hundred, thousand, ten thousand, लाग, ten लाग once, tens, hundred, thousand, ten thousand, लाग, ten लाग यहाँ भी ten लाग था, यह भी ten लाग है once, tens, hundred, thousand, ten thousand, लाग, ten लाग, करोर अब यह वाला हमारा करोर में आ गया तो हमारा सेकेंड वाला जो है ग्रेटेस्ट नंबर अब पहले लिख लेंगे मैं सिर्फ आंसर लिख रही हूं आपनों को कोस्टन भी लिखना है 7654892 अब स्मॉलेस्ट नंबर क्या आएगा हमारा सब इसमें से यह भी 10 लाग था यह भी 10 लाग था यह भी 10 लाग था अब 10 लाग में हमें देखना यह यह आगे हमारा 56 है 63 है 50 है तो सबसे छोटा नंबर हमारा क्या हुआ हुआ तो लिख देंगे मैं आप 50678 इसी तरह से कोस्टन नंबर 2 आप पूरा कर लेंगे कोस्टन नंबर 3 में क्या करना है पहले छोटा नंबर लिखते हैं फिर बड़ा फिर उससे बड़ा और लास्ट में सबसे बड़ा तो हमें सारे नंबर को यहां पर भी काउंट करने हैं सारे हमारे 10 लाक वाले नंबर है अब इसमें आपको अगर आपको सारे नंबर एक जैसे है तो आपको देखके समझ में आ जाएगा क्योंकि इसमें हमारा सुरू का नंबर देखेंगे दो नंबर 18301656 तो सबसे चोटा कौन सा होगा 16 वाला सबसे पहले हम इसको लिख लेंगे आपको आपको असेंडिंग ओडर में हमें लिखना है तो हमारा नंबर सबसे पहला वाला क्या होगा 1678954 इसके बाद हम यह वाली साइन लगाएंगे क्योंकि हमारे इसके बाद का बड़ा नंबर है जो वह लिखेंगे 1867234 इसके बाद हम क्या लगाएंगे यह साइन फिर हमारा आएगा 30 वाला नंबर 3004568 फिर आएगा 5632189 यह हमारा हो गया कोश्चन नंबर 3 तक अब हम कोश्चन नंबर 4 करेंगे सब में से मैंने आपको एक एक कोश्चन कर दिया है आपको बागी की सारे कोश्चन कंप्लीट करने है आजी राइट थे स्मॉलेस्ट एंड ग्रेटेट नंबर ओफ शिक्स डिजिट यूजिंग दिजिट अफ इस वन अउनली वन्स तो हमें हमारे कितने डिजिट है वन टू थ्री फॉर फाइब सिक्स छे डिजिट दिए वे हैं इसी को यूज करके हमें स्मॉलेस्ट और ग्रेटेस्ट नंबर बनाने है ठीक है तो हमें क्या क्या करने हैं स्मॉलेस्ट नंबर पहले बनाएंगे स्मॉलेस्ट नंबर में क्या करेंगे हम पहले सबसे छोटे नंबर से सुरू करेंगे और फिर बरे नंबर तक जाएंगे लेकिन एक चिज़ आपको यहां ध्यान रखना है कि जो छोटा नंबर है हमारा वो हमारा 0 से स्टार्ट होना है तो हम smallest number में कभी भी 0 से number start नहीं करेंगे वो इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि हमें यहां 6 digit number बनाना है जीरो से स्टार्ट करेंगे तो हमारा यह जो जीरो अगर हम सुरू में लगाते हैं तो हमारा वो number count नहीं होता है इसलिए smallest number में जीरो के बाद जो number है वहां से शुरू करेंगे second बें हम 0 लगाएंगे जैसे जीरो के बाद हमारा one है तो पहले one लिखेंगे फिर जीरो लिखेंगे फिर इसके बाद हमारा है four five six and eight one two three four five six क्या हम अगरा हो गया है smallest number और जो हम number बनाएंगे तो बीच में comma नहीं लगाएंगे जैसे इसमें comma लगा हूआ है आप लोग comma नहीं लगाऊगे ठीक है ना greatest number में क्या करना है greatest number में हम इसको लटा कर लेंगे बरे से छोटा की तरफ जाएंगे लेकिन जैसे हमने 0 यहां बीच में लगाया है उसमें 0 हमारा लास्ट में चला जाएगा, ठीक है, 8, 6, 5, 4, 1, 0, तो यह हमारा greatest number हो गया, यह हमारा smallest number हो गया, सेम आपका question number 5 है, इसके भी आपको smallest और greatest number बनाने हैं, ऐसे ही लिखना है, इसी तरह से लिखके बनाने हैं, इसी तरह से लिखके बनाने हैं आपको, ठीक है, question number 6 में भी, write the greatest and smallest numbers of 8 digits using digits 0, 3, 5, 7, 5, 6, and 7 only, आपको इसे ही बनाने हैं, 1, 2, 3, 4, 5 digits है यहां, और इसे आपको, कितने digits के बनाने हैं, 8 digits के बनाने हैं, तो इसमें आपको थोड़ा सा changes करने पड़ेंगे, question number 6 बना रही हूँ है, number क्या है हमारा, आप लोग सारे question पहले copy में लिखेंगे, black pen से, फिर आप answer लिखोगे, और 7, यहां पर हमारे सिर्फ 5 digits है, 1, 2, 3, 4, 5, और हमें बनाने हैं कितना, 8 digits, इसी को 8 digits बनाना है, तो हम क्या करेंगे, जब हमें बना नमबर बनाना है, तो हम क्या करेंगे, जो हमारा सबसे बड़ा नमबर है, उसको हम repeat करेंगे, कितनी बार करेंगे, यहां हमारा 5 digits है, तो हम इसको 3 बार repeat करेंगे, ठीक है, तर 6, 5, पर 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 हो गया, ठीक है, हमारा, यह हो गया हमारा greatest number, अब हमें smallest बनाना है, smallest number में हम क्या करेंगे, जो हमारा सबसे छोटा number है, उसको repeat करेंगे, ठीक है, यहां भी हम पहले 3 लिखेंगे, क्योंकि 0 के बाद हमारा 3 है, तो हम पहले 3 लिखेंगे, फिर 0 को repeat करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, तो आपका यह हो गया, तो आपका यह 6 भी कर दिया, मैंने, question number 7 आप मत करना, थोड़ा सा यह अलग है, इसमें अपनी मर्जी से number लेना है, तो सबके अलग-अलग answer आएंगे, question number 8 भी same, same question है आपका, जैसा 6 है, वैसा ही 8 है, तो आपको यह भी करना है, by using 0, 3, 2, 4, 1 only, write the smallest number of 8 digits, इसमें भी आपको 8 digits बनाने है, लेकिन आपको सिर्फ smallest बनाने है, greatest नहीं, 1, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 5 digits है, smallest number बनाने है, तो 0 को हम repeat करेंगे, ठीक है, तो आपका यह exercise पूरा होता है, exercise 3, आपको यह आज, question number 1, 2, 3, classwork में रणना है, 4, 5, 6, and 8, homework में करना है, okay,